ओम नमो नारायण। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी परिवर्तनी एकादशी का व्रत कब और कैसे खोलना चाहिए। द्वादशी तिथि के दिन किस शुभ मुहूर्त में आप व्रत खोल सकते हैं, कौन-कौन सी चीजें आपको आज के दिन खानी चाहिए। अगर आज ही आपका प्रदोष व्रत भी है तो आप अपना व्रत किस तरह से खोलें कि आपका एकादशी का व्रत भी पूरा हो जाए और जो लोग प्रदोष व्रत रखते हैं उनका भी व्रत शुरू हो जाए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि साल 2021 में परिवर्तनी एकादशी कब है। परिवर्तनी एकादशी के दिन कहा जाता है भगवान श्री हरि चार महीने के समय में जो निद्रा आसन में रहते हैं, शयन मुद्रा में पाताल लोक में निवास करते हैं, इसी समय आज के दिन ही भगवान विष्णु करवट बदलते हैं, जिसकी वजह से इस एकादशी को परिवर्तनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन को बहुत सारी जगह पर डोल ग्यारस के नाम से भी मनाया जाता है, क्योंकि कहा जाता है इस एकादशी के दिन ही भगवान कृष्ण को उनकी माता यशोदा ने सूरज देवता को दर्शन कराकर उन्हें नए वस्त्र पहनाए थे, उन्हें स्नान कराया था, उन्हें शुद्ध कराया था और उसके बाद से बहुत सुंदर सुंदर झांकियां हमारे देश के बहुत सारी जगह पर आज के दिन निकलती हैं। ये इसे देवझुलनी ग्यारस या फिर डोल ग्यारस के नाम से भी जाना जाता है। क्योंकि 17 सितंबर है तो आज के दिन विश्वकर्मा जयंती भी होती है। विश्वकर्मा भगवान को निर्माण और सृजन का देवता माना जाता है। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन भगवान विश्वकर्मा की अगर विधिवत पूजा कर ली जाए तो ऐसा करने से व्यापार में बढ़ोतरी होती है और खूब बरकत होती है। कहा जाता है उन्होंने सबसे पहले दुनिया का निर्माण किया था, इसीलिए उन्हें दुनिया का पहला इंजीनियर भी माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने ही भगवान शिव का त्रिशूल बनाया था और उन्होंने ही भगवान विष्णु का सुदर्शन चक्र भी बनाया था। यहाँ तक कि सतयुग का स्वर्गलोक, त्रेता की लंका और द्वापर युग की द्वारका की रचना भी साक्षात भगवान विश्वकर्मा ने ही की थी, इसीलिए उन्हें दुनिया का पहला वास्तुकार माना जाता है। कहा जाता है आज के दिन घर में रखे हुए लोहे के सामान की या फिर जो भी मशीनें हैं, अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको अपने व्यापार से संबंधित जो भी औजार हैं उनकी पूजा आज के दिन करनी चाहिए। अब बात करते हैं परिवर्तनी एकादशी की तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में, फिर मैं आपको बताऊंगी व्रत कब और कैसे खोला जाता है। परिवर्तनी एकादशी है 17 सितंबर शुक्रवार के दिन और भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की ये एकादशी है। एकादशी की तिथि जो प्रारंभ हो रही है वो हो रही है 16 सितंबर की सुबह नौ बजकर सैंतीस मिनट से और ये तिथि समाप्त हो जाएगी 17 सितंबर की सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर।
अब जानते हैं द्वादशी तिथि के बारे में। द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 17 सितंबर की सुबह आठ बजकर नौ मिनट से और ये तिथि समाप्त हो रही है 18 सितंबर की सुबह छह बजकर चौवन मिनट पर। द्वादशी तिथि को सूर्योदय का समय रहने वाला है शनिवार के दिन सुबह छह बजकर सत्रह मिनट पर। अब व्रत खोलने का जो शुभ समय रहने वाला है वो रहेगा 18 सितंबर शनिवार की सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से लेकर सुबह छह बजकर चौवन मिनट तक। इस दिन आपको बहुत ही कम समय प्राप्त हो रहा है व्रत खोलने के लिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि जब भी एकादशी दो दिन तक पड़ती है तो आपको किस दिन व्रत रखना चाहिए। ऐसे में कहा जाता है कि द्वादशी तिथि युक्त एकादशी का व्रत उन सभी लोगों को रखना चाहिए जो अपने जीवन में सभी सुखों को भोग कर अंत में मोक्ष की कामना रखते हैं या अपने पापों का प्रायश्चित करना चाहते हैं, भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं। एकादशी के दो नियम हैं जिनका पालन आपको हमेशा करना चाहिए। एक नियम है कि द्वादशी तिथि के दिन आपको सूर्योदय के बाद ही व्रत खोलना है, पूजा आप चाहे पहले कर सकते हैं। लेकिन एक और नियम है कि हरिवासर के समय कभी भी द्वादशी तिथि के दिन भी व्रत खोलना नहीं चाहिए। अब हरिवासर क्या समय होता है? कोई भी तिथि प्रारंभ होती है तो उसका जो पहला एक चौथाई पहर होता है उसे ही द्वादशी तिथि के दिन हरिवासर का समय माना जाता है। तो इस समय में की गई पूजा पाठ का या किए गए व्रत का, दान का कोई भी पुण्य फल आपको कभी प्राप्त नहीं होता और आपका एकादशी का व्रत भी पूरा नहीं माना जाता। तो ऐसे में शुरू के जो चार पांच घंटे होते हैं, नई तिथि प्रारंभ होती है तब, तो उस समय को कहा जाता है हरिवासर। उस समय आप व्रत कभी भी ना खोलें। अब अगर आप 17 सितंबर को ही व्रत खोलना चाहते हैं, अगर आपने 16 सितंबर को व्रत रख लिया तो आप 17 सितंबर की सुबह का जो समय होता है मुहूर्त, आप उस समय व्रत खोल नहीं सकते। हरिवासर का समय रहेगा, इसके बाद से दोपहर प्रारंभ हो जाएगी, तब आप दोपहर के समय भी व्रत नहीं खोल सकते। इसलिए आपको 17 सितंबर को व्रत रखकर अगले दिन यानी कि 18 सितंबर को द्वादशी तिथि के दिन व्रत खोल लेना चाहिए। इस दिन आपको क्योंकि कम समय प्राप्त हो रहा है तो आप अगर किसी ब्राह्मण देवता को या कहीं भी दान देने की स्थिति में नहीं है, तब आप अपने मंदिर में दान में दी जाने वाली जो भी सामग्री है, दक्षिणा है, उसे आप भगवान विष्णु के चरणों में रखिए, अपने माथे से लगाइए और उसे उठाकर रख दीजिए। सीधे हाथ से दान देने वाली सभी सामग्री छूनी चाहिए, इसी को सीधा कहते हैं। और फिर जब भी आपके पास समय हो आप इसे दान कर दीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ द्वादशी तिथि के दिन आपको क्या करना है। सबसे पहले तो अगर आपने व्रत किया है तो सुबह उठकर आप स्नान कीजिए, साफ पीले रंग के वस्त्र पहने तो बहुत अच्छा है। हाथ में जल लेकर आप आज के दिन दान देने का भी संकल्प लीजिए। एकादशी का व्रत दान दिए बिना पूरा नहीं माना जाता है, चाहे आप एक छोटा सा दान क्यों ना करें, चाहे आप केवल चींटियों को शक्कर ही क्यों ना खिलाएं, ये भी एक दान माना जाता है। तो आप कुछ ना कुछ दान जरूर करेंगे, इसका संकल्प लीजिए। साथ ही आप सबसे पहले सूर्य देवता को जल अर्पित करें और फिर अपने मंदिर में भगवान विष्णु की पूजा करें। जैसी पूजा आपने एक दिन पहले एकादशी के समय की होती है उसी तरह से आपको पूजा करनी है।
ध्यान रखना है कि कभी भी भगवान गणेश और माँ लक्ष्मी जी को तुलसी नहीं चढ़ाई जाती, केवल आप तुलसी दल भगवान विष्णु को ही अर्पित करेंगे। अब कौन-कौन सी चीजें आपको व्रत खोलते समय खानी चाहिए, तो आप अनाज खा सकते हैं। आप चाहें तो सेंधा नमक का या फिर शुद्ध सादे नमक से बना हुआ भोजन भी आज के दिन ग्रहण कर सकते हैं। आप आज के दिन दाल, रोटी, सब्जी कोई भी चीज खा सकते हैं, बस शुद्ध सात्विक होनी चाहिए, यानी कि लहसुन प्याज का प्रयोग उसमें नहीं होना चाहिए। आलू की सब्जी, लौकी, तुरई, है ना, ये सब चीजें आप खा सकते हैं, दाल भी आप खा सकते हैं। लेकिन कहते हैं कि आपको द्वादशी की तिथि के समय व्रत खोलते समय चावल नहीं खाने चाहिए। अब बहुत से लोग ये भी मानते हैं कि इस दिन चावल खाकर ही व्रत खोला जाता है। ऐसे में मेरा मानना ये है कि जिन नियमों का पालन हम दशमी तिथि से कर रहे हैं, उन सभी नियमों का पालन हमें द्वादशी तिथि तक भी जरूर करना चाहिए। क्योंकि चावल का पूरी तरह से निषेध होता है एकादशी व्रत में, तो आप बाद में खा सकते हैं, लेकिन व्रत खोलते समय ना खाएं। अगर आपका प्रदोष व्रत भी प्रारंभ है, क्योंकि द्वादशी तिथि के साथ ही त्रयोदशी तिथि भी लग रही है 18 सितंबर को, ऐसे में अगर आप भगवान शिव को प्रसन्न करने वाला, कुंडली के सभी दोष के निवारण करने वाला ये प्रदोष व्रत भी रखना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, सुबह के समय पूजा करें, भगवान विष्णु को जो भी भोजन आपने बनाया है या फल मिठाई का जो भी आपकी सामर्थ्य है उसका आप भोग लगाएंगे और आप खुद जल और तुलसी के पत्ते के साथ अपना व्रत खोल लेंगे। ध्यान रखना है, तुलसी के पत्ते कभी भी चबाकर नहीं खाने चाहिए। आपको पानी के साथ निगल लेने हैं, एक या दो पत्ता जितना भी आप निगल पाए, और फिर इस तरह से आपका एकादशी का व्रत भी पूरा हो जाएगा। और आप भगवान शिव जी की पूजा भी सुबह के समय वैसे ही कर लीजिए जैसे आप हमेशा करते हैं, क्योंकि प्रदोष काल में ही विशेष पूजा की जाती है भगवान शिव की। तो आप फल मिठाई के साथ भी, दूध से बनी हुई जो मिठाई होती है, आप उनसे भी व्रत खोल सकते हैं सुबह के समय, या फिर आप तुलसी के पत्ते से भी व्रत खोल सकते हैं। द्वादशी तिथि के दिन भी आपको बार-बार अपना मुंह जूठा नहीं करना चाहिए, यानी कि बार-बार भोजन ग्रहण नहीं करना चाहिए। आप सुबह के समय व्रत खोलें तो उस समय जो आपको ग्रहण करना है वो करें और फिर आपको शाम के समय भोजन करना चाहिए। आज के दिन भी लहसुन प्याज का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही आप द्वादशी तिथि के दिन अगर किसी गाय को भी एक रोटी खिला देते हैं चना गुड़ रखकर, तो कहते हैं वो भी एक दान के समान ही माना जाता है। क्योंकि ये द्वादशी वामन द्वादशी है, बहुत ही पुण्य देने वाली है, इसलिए आज के दिन आप अपने घर के आसपास जो भी मंदिर हैं वहां जाकर ब्राह्मण देवता को आप कुछ ना कुछ दान करिए, रुपए, पैसे, वस्त्र का, या उन्हें एक समय का बना हुआ भोजन आप दान में देकर आइए, उनका आशीर्वाद प्राप्त कीजिए, बहुत ही अच्छा होगा। अगर आप उन्हें अपने घर पर भी आमंत्रित कर सके तो इससे बढ़कर और कुछ नहीं है। कहते हैं कि आज के दिन ही भगवान विष्णु ने एक बौने ब्राह्मण का रूप धरकर तीन पग भूमि दान में मांगी थी राजा बलि से, और जिसके फलस्वरूप उन्होंने स्वर्गलोक को राजा बलि का अधिकार जमाने से बचा लिया था। ये थी आज की जानकारी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय लिखने के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।